परमात्मा मौजूद ही है, तुम उसे देख नहीं पा रहे हो, क्योंकि तुम्हारे पास उसे देखने की दृष्टि नहीं है। जैसे सूरज निकला है, लेकिन तुम आँख बंद करके खड़े हो। परमात्मा हर नाद में गूंज रहा है, हर आवाज में उसी की ही आवाज है, लेकिन तुम उसे सुन नहीं पा रहे हो, क्योंकि तुम्हारे पास उसे सुनने की शक्ति नहीं है। उसे सुनने के लिए तुम्हारे पास कोई कान नहीं है। ये सारा अस्तित्व परमात्मा की ही धड़कनों से भरा हुआ है। तुम उसे महसूस नहीं कर रहे हो, तुम उसे अनुभव नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि तुम्हारे भीतर तुम धबक नहीं रहे हो। तुम्हारे जिंदा होने का कुछ तो सबूत दो। मैं तुम्हें कहना चाहता हूँ कि तुम परमात्मा को ढूंढो मत, क्योंकि वो तो है ही, तुम सिर्फ आँख खोल दो। तुम परमात्मा की खोज में मत लगो, क्योंकि खोजने से वो कभी नहीं मिलेगा। तुम सिर्फ उस आँख को खोज लो जिस आँख की वजह से परमात्मा दिखाई देगा। तुम परमात्मा को मत खोजो, तुम उस समझ को खोजो जिसकी वजह से परमात्मा तुम्हारी समझ में आए। तुम उस जीवन को खोजो जिससे परमात्मा की धड़कन तुम्हारे भीतर महसूस हो सके। और रास्ता सिर्फ एक ही है, तुम अपने जीवन में समझ को बढ़ाओ, होश को बढ़ाओ, भक्ति को बढ़ाओ, प्रेम को बढ़ाओ, तो ध्यान को तुम अपने जीवन में बढ़ाते चले जाओ, ध्यान में डूबते जाओ, तुम ध्यानस्थ हो जाओ, तभी तुम्हें वो महसूस होगा, तभी तुम्हारे जीवन में उसका जीवन होगा। और जिस दिन तुम ये कर पाओगे तो समझना कि तुम्हारे जीवन में वही जिंदा है और तुम्हारे जीवन के द्वारा वही बहेगा। Thank you.